नमस्कार दोस्तों, मैं हूं rajendra tiwari और आप देख रहे हैं jyotish mantraa। आज का जो मेरा वीडियो है वो प्योरली स्टूडेंट के लिए, ओनली स्टूडेंट के लिए, कि कोई भी स्टूडेंट zoom app के थ्रू किस टाइप से ऑनलाइन पढ़ सकता है। क्योंकि आजकल लॉकडाउन चल रहा है और कोई भी स्कूल कॉलेज नहीं लग रहे हैं, तो सभी स्कूल के जो टीचर्स हैं वो बच्चों को ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं और एक ऐप यूज़ कर रहे हैं अक्सर सभी स्कूल के टीचर्स, और उसका नाम है zoom app, zoom cloud meeting app. ये ऐप है, इसके थ्रू सभी स्कूल के टीचर सब बच्चों को पढ़ा रहे हैं। तो मेरा जो पिछला वीडियो था वो ये था कि टीचर किस टाइप से zoom app को ऑपरेट कर सकते हैं, उसके लिए है, उसके लिए था। आज का जो मेरा वीडियो है वो स्टूडेंट के लिए है कि स्टूडेंट किस प्रकार से zoom app को ऑपरेट कर सकते हैं, यानी zoom app के थ्रू अपने स्कूल के टीचर से ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। ये मैं आज आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से इसको ऑपरेट कर सकते हो, किस तरह से इसको चला सकते हो। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने प्ले स्टोर पे जाना है और प्ले स्टोर पे जाकर आपको लिखना है Z double O M zoom. तो देखिए, जैसे आपने जूम लिखा तो यहाँ लिखा आ गया है जूम क्लाउड मीटिंग। आप उसको क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। मेरे पास अभी क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसको डाउनलोड कर लिया है तो मेरे को ओपन लिखा हुआ आ रहा है, अदरवाइज़ आपको डाउनलोड लिखा आएगा। तो अब मैं ओपन बटन को क्लिक करूँगा। जैसे ओपन बटन को क्लिक करता हूँ तो मेरे पास ये वाली विंडो आती है। इस विंडो में देखिए तीन ऑप्शन है, एक तो join a meeting, sign up और साइन इन। जैसे कि आपको मालूम है कि आप फर्स्ट टाइम इसको यूज़ कर रहे हो, इस कारण से आपको पहले इसको रजिस्टर करना पड़ेगा, इट मीन्स इसको साइन अप करना पड़ेगा। तो साइन अप को क्लिक करेंगे। जैसे हम साइन, साइन अप को क्लिक करेंगे तो आपके पास यहाँ पर सबसे पहला जो ऑप्शन है वो ईमेल का है। तो यहाँ पे आपको अपना ईमेल डालना है। ये मैंने ईमेल डाल दिया। अब मुझे अपना फर्स्ट नेम डालना है, फर्स्ट नेम। इसके बाद मुझे अपना लास्ट नेम मीन्स मुझे अपना सरनेम डालना है। इसके बाद जैसे इसके बाद आपको एग्री पे चेक करना है, एग्री को क्लिक करना है और यहाँ ऊपर नेक्स्ट लिखा है, इस नेक्स्ट को क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको एक विंडो आई है, इसमें लिखा we sent an email to verify your account. मतलब जो मैंने अभी ईमेल डाला है, इस ईमेल के ऊपर मेरे को एक सामने वाले ने मेल भेजा है, मैं वहाँ पर चेक करूँगा इसको पहले। तो अब देखिए मैं अपने जीमेल पे जाता हूँ, ये मेरा जीमेल है। जैसे मैं जीमेल पे गया तो यहाँ पे जूम का एक ऑलरेडी एक मेल आ चुका है। मैं इस पर इसको क्लिक करूँगा। क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पे नीचे लिखा आ रहा एक्टिवेट अकाउंट, तो मैं एक्टिवेट अकाउंट पे जाऊँगा। तो ये एक विंडो ओपन हुई है। यहाँ पर आपको देखिए आपका नाम आ गया, यहाँ पे आपका लास्ट नेम आ गया। अब यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड जो भी है आपको अपने हिसाब से कुछ भी पासवर्ड रख सकते हो, लेकिन इसमें एट डिजिट का पासवर्ड रखना है जिसमें लोअर, लोअर और अपर दोनों होना चाहिए। तो मैं अपना कोई भी पासवर्ड रख लेता हूँ। रखने के बाद आपको कंफर्म पासवर्ड करना है, यानी फिर से वही पासवर्ड आपको डालना है।
इस तरह से आपने अपने अकाउंट को वेरीफाई कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे लिखा आ रहा है I am not a robot, तो आप इसको चेक कर दीजिए। ये आपने चेक कर दिया। इसके बाद देखिए एक ऑप्शन आ रहा है invite and skip the step. तो आपको इनवाइट करना है तो आपको इस पे जाना, अदरवाइज़ नहीं जाना। वैसे आप एक स्टूडेंट है तो आपको कोई इसमें इनवाइट तो किसी को करना नहीं है, तो आप स्किप पे जाइए। इस तरह से आपका अकाउंट वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पे आ रहा है स्टार्ट अ मीटिंग नाउ और गो टू माय अकाउंट, दोनों को नहीं, आप, आप यहाँ से बाहर निकल सकते हो। अब आपको अपने zoom app पे जाना है जो कि आपने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है। जैसे हम zoom app पे जाएंगे तो देखिए फिर से वही विंडो आई है। अब यहाँ पे आपको साइन इन पर जाना है। ये है साइन इन, ये आपने साइन इन किया है। साइन इन पे आप वही ईमेल डालिए जो आपने पहले डाल रखा था, पासवर्ड भी वही डालना है जो आपने अभी डाला था, और साइन इन कर दीजिए। जैसे आप साइन इन करेंगे तो इस टाइप से आपको विंडो मिल जाएगी। इसमें देखिए सबसे पहले लिखा है न्यू मीटिंग, ज्वाइन, शेड्यूल और शेयर स्क्रीन। तो आपको इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करना, ओनली आपको ज्वाइन वाले ऑप्शन पे जाना है। अब यहाँ पे देखिए आप लिखा आ रहा है मीटिंग आईडी और join with personal link name. तो आप क्योंकि आपके teacher आपको पर्सनल लिंक भेजेंगे तो वो यहाँ पर आपको पेस्ट करनी है। तो मैं आपको बताता हूँ कैसे करते हैं इसको। इसके लिए आपको अपने व्हाट्सएप पर जाना पड़ेगा। ये देखिए, जैसे आप व्हाट्सएप पर जाएंगे तो आपको आपके teacher ने एक लिंक सेंड की होगी। देखिए जैसे ये लिखा है लिंक, इस लिंक को आप कॉपी भी कर सकते हैं और डायरेक्ट इसको क्लिक भी कर सकते हो। अगर जैसे आप क्लिक करते हो आप अपने जो teacher है उसके क्लास में पहुंच जाते हो, उसके क्लास में आप इंटर कर लेते हो। अब मैं आपको बताता हूँ आपके teacher जैसे जैसे अपने फ़ोन पर जो भी एक्टिविटी करते हैं वो आपको यहाँ पे दिखती रहेगी। जैसे सपोज़ करिए कि आपके teacher ने आपको कोई फ़ोटो सेंड की है, ये देखिए उन्होंने एक फ़ोटो सेंड की थी, वो आपको इस समय दिख रही है। इसी टाइप से कोई दूसरी चीज़ सेंड करके बताता हूँ मैं आपको। जैसे सपोज़ करिए उन्होंने वाइट बोर्ड लिया है, वाइट बोर्ड, उस पर वो जो भी लिखेंगे, वाइट बोर्ड पे वो जो भी लिखेंगे वो आपको यहाँ पर दिखता रहेगा। जैसे जैसे वो लिखते जाएंगे वैसे वैसे आपको वो दिखेगा। ठीक है, इस तरीके से आप उनकी क्लास को अटेंड कर सकते हो और साथ ही आप उनकी साउंड भी सुन सकते हो।
हेलो,
हेलो,
साथ ही आप उनकी साउंड भी सुन सकते हो।
साथ ही आप उनकी साउंड भी सुन सकते हो।
हेलो, अब जो भी आपके teacher बोलेंगे वो आपको सुनाई देगा, और जो आप बोलेंगे वो आपके teacher को सुनाई देगा।
हेलो, अब जो भी आपके teacher बोलेंगे वो आपको सुनाई देगा, और जो आप बोलेंगे वो आपके teacher को सुनाई देगा।
आप कभी भी अपने teacher से क्वेश्चन कर सकते हो।
आप कभी भी अपने teacher से क्वेश्चन कर सकते हो।
तो इस तरीके से आप अपने teacher की क्लास अटेंड कर सकते हो। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर इसमें किसी प्रकार की कोई टेक्निकल हेल्प आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स के थ्रू पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।